एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट मुलायम मुलायम बेसन के चिल्ले। बेसन के चिल्ला तो आपने बहुत ही खाया होगा, लेकिन एक बार इस तरीके से बना के देखो, आप हफ्ते में दो बार बना के खाओगे और बड़े और बच्चे सब इसे खाएंगे। Hello everyone, welcome back to my channel Justanotherfoodiegirl। तो आज मैं ऑफिस जाने के पहले बना रही थी बेसन के चिल्ले, तो मैंने सोचा कि क्यों ना रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की जाए, क्योंकि मैं ये थोड़े अलग तरीके से बनाती हूँ। और मैं आपको हमेशा बोलती हूँ ना कि अगर आप सेम चीज़ अलग तरीके से बनाओगे या उसमें कुछ इंग्रीडियंट्स चेंज कर दोगे तो उसका टेस्ट बहुत ही चेंज हो जाता है। तो चलिए चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। सबसे पहले मैं यहाँ पे ले लूँगी टमाटर, प्याज और हरी मिर्च। तो टमाटर हमने बड़े साइज़ का लिया है, इसका मुझे आधे का ही यूज़ है, मेरे पास छोटे साइज़ का टमाटर नहीं था तो मैं यहाँ पे हाफ यूज़ कर लूँगी। और मैंने चॉपर में डाल के सभी चीज़ों को बारीक चॉप कर लिया है। अब हम ले लेंगे एक बर्तन और उसमें मैंने इस कटोरी से एक कटोरी बेसन लिया है। ये आधे कप के बराबर होगा अगर आप मेजरिंग कप को यूज़ कर रहे हैं तो। अब जो हमने प्याज, टमाटर और हरी मिर्च चॉप करके रखी थी वो यहाँ पे डाल देंगे। आप चाहो तो हाथ से भी चॉप कर सकते हो, लेकिन जब हमारी काम जल्दी हो जाती है तो हम क्यों ना चॉपर का यूज़ करें। और आजकल तो चॉपर सभी के घर में होता है और इसमें चॉप करना कोई हार्मफुल भी नहीं होता है। अब यहाँ पे हमें डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अच्छा, हम आगे चाट मसाला डालेंगे और उसमें भी नमक होता है इस बेसन के चिल्ले को चटपटा बनाने के लिए, तो नमक आप उसी के अकॉर्डिंग डालें। अभी हम यहाँ पे डाल देंगे वन बाई फोर चम्मच हल्दी पाउडर और इसी के साथ डाल देंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। आप चाहो तो लाल मिर्च और हरी मिर्च दोनों को स्किप कर सकते हो। उसके साथ हम यहाँ पे डाल देंगे आधी छोटी चम्मच भुना हुआ ज़ीरा का पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, आप इसे ज़रूर डालें। एक छोटी चम्मच भर के चाट मसाला। अभी हम यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स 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 कर लेंगे। अभी हमें इसमें पानी डाल के इसका एक सेमी थिक बैटर बना लेना है। तो मैंने जिस बाउल से बेसन लिया था ना, उसी बाउल में पानी ले लिया है। तो इसमें मुझे दो से तीन चम्मच पानी बच गए थे, बाकी सारे पानी यूज़ हो गए थे। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे। मुझे आप इंस्टा और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हो और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करें। तो यहाँ पे हमारा बैटर तो रेडी और आप देख सकते हो कि थोड़ा सा पानी बच गया है। अब हम क्या करेंगे, हम इसमें डाल देंगे थोड़े से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ती। तो यहाँ पे मैं धनिया पत्ती कैंची से ही काट ले रही हूँ, आप चाहो तो चाकू से भी कट करके ले सकते हो। सभी चीज़ों को हम यहाँ पे वापस से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए, अब हमारा बैटर तो बिल्कुल ही रेडी है। अब हम चलते हैं चिल्ला बनाने के प्रोसेस में। तो चिल्ला बनाने के लिए हम सबसे पहले एक तवा ले लेंगे। आप कोई सा भी नॉन स्टिक या आयरन का कोई सा भी तवा ले सकते हो और उसे हम गैस पे गर्म होने के लिए चढ़ा देंगे। अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच ऑयल और ऑयल को हम अच्छे से तवे पे फैला देंगे। और जब हमारा ऑयल गर्म हो जाए तो हम यहाँ पे डाल देंगे अपने बेसन का बैटर। ऑयल का गर्म होते ही हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है और फिर हम एक बार इसे फिर से मिक्स कर लेंगे। और सर्विंग स्पून होता है ना, उससे यहाँ पे मैंने एक स्पून डाला है और हम इसे अच्छे से फैला लेंगे। इसको बिल्कुल पतला भी नहीं करना है और बिल्कुल मोटा भी नहीं रखना है। अगर आपको बड़े साइज़ का चाहिए तो आप यहाँ पे दो स्पून या वन पॉइंट फाइव स्पून यूज़ कर सकते हो। मुझे यहाँ पे इसी साइज़ का चाहिए था तो मैंने यहाँ पे एक ही स्पून यूज़ किया। और अब अभी हम इसे अच्छे से फैला लेंगे। आप देख रहे हो ना मैं किस तरीके से घुमाते हुए इसे फैला रही हूँ, वैसे ही आपको भी फैला लेना है। लो फ्लेम पे आप इसको एक से दो मिनट के लिए पकने दें, ये बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है। यहाँ पे मुझे इसे पकाते हुए टोटल डेढ़ मिनट हुए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच ऑयल और इसे पलट देंगे।
अभी इस स्टेज पे हमें गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है और मीडियम फ्लेम पे इसे दबाते हुए हम दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे मेरे डेढ़ से दो मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे पलट के देखूंगी तो आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल के एक प्लेट में साइड रख लेंगे और सेम प्रोसेस से दूसरा चिल्ला भी बना लेंगे। तो मैं आपको एक बार और इसे बना के दिखा देती हूँ। वापस से हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच ऑयल और इसे अच्छे से तवे पे फैला लेंगे। यहाँ पे आप देख रहे हो ना कि ऑयल का भी कितना कम यूज़ हो रहा है, तो ये हेल्दी बहुत है। अभी हमें क्या करना है, वापस से एक बार बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर सर्विंग स्पून से एक स्पून यहाँ पे बैटर डाल देना है और उसे अच्छे से फैला लेना है। गैस का फ्लेम लो होना चाहिए और लो फ्लेम पे हम इसे दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे। अभी यहाँ पे इसे कुक करते हुए मुझे टोटल डेढ़ मिनट हुए। अब यहाँ पे हम आधी छोटी चम्मच फिर से कुकिंग ऑयल डाल देंगे और इसे पलट देंगे। उसके बाद पलटने के बाद हमें गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है और मीडियम फ्लेम पे इसे दबाते हुए दो मिनट के लिए कुक कर लेना है। चलिए यहाँ पे मेरे दो मिनट हो चुके हैं तो हम इसे पलट लेंगे और आप एक देख सकते हो कि ये दोनों साइड से अच्छे से कुक हो चुका है। तो हम इसे वापस से प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से सारे चिल्ले को बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सेम प्रोसेस से सारे चिल्ले बना लिए। आप देख सकते हो कि ये कितने सॉफ्ट बन के रेडी हुए हैं। तो इतने बैटर में टोटल चार चिल्ले बन के रेडी हुए थे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मुझे इंस्टा और फेसबुक पे भी फॉलो करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करें। यहाँ पे मैंने इसे केचप के साथ सर्व किया, आप चाहो तो धनिया की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो, उससे भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू और ईजी और चटकदार और चटपटी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.